अभी भी माववादी है तिलंगाना में अनुसूची जंजाती समुदाई की एक महिला पर अत्याचार का मामला सामने आया है तिलंगाना पुलिस ने गुरुवार को कुमाराम भीम असिफाबाद जिले के जैनूर मंडल में अनसुची जंजाती समोधाई की एक महिला के साथ दुशकर्म और हत्या का प्रयास करने के आरोप में एक ओटो चौलक को गिरफतार किया हाला कि घटना की जानकारी के बाद इलाके में तनाव फैल गया बुद्वार को जिले के जैनूर में तनाव फैल गया और उग्रभीड ने विरूट प्रदर्शन के दुरान वियापारिक प्रदर्शानों पर हमला कर उन्हें आग के हवाले कर दिया जिसके बाद प्रशासन ने बी एन एसस की धारा 163 की तहट निशिताग्या लागू कर दी है और लोगों से सांपरदाइक घटनाओं के बारे में फैलाई जा रही अफ़ाहों पर विश्वासना करने का अग्रह किया है जिलाएसपी गोश आलम ने चिताव ने दी है कि जैनूर में सांपरदाइक जड़पों पर अफ़ा पहलाने वालों के खलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी इस बीच राश्ट्री अनसूची जंजाती आयो के सदस जथो थू हुसेन नायक और तिलंगाना भाच्पा अनसूची जंजाती मोर्चा के अधिक्ष टोटर कल्यान नायक ने कुमाराम भीम असिफबाद जिले के जनूरू की अधिवसी गौन महिला की बारे में जानकारी म पिलने के बाद आज गांडी अस्पताल में पिलित परिवार से मुलाकात की अनसूची जंजाती आयो के सदस ने अस्पताल के अधिक शक को पिलिता को बहतर उपचार उप्रबद कराने का अंदर देश दिया पुलिस ने बताया कि जाच के दौरान पिलिता ने पुलिस को चौलक ने उसके साथ जबरदस्ती किया और उसके साथ दुशकर्म करने की कुशिश की जब वो चलाए और विरोध किया तो आटो चौलक ने उससे नीचे गिरा दिया और उसे डंडे से पीट-पीट कर मारा तो यह हमने आपको खबर बताए हाला कि इसके बाद में